नई धान का भाव 3600 पे प्रती क्विंटल के पार देखने को मिल रहा है धान की 1509 किस्म मंडियों में पहुंच चुकी है पानिपत जिले के रादोर मंडी में आवक्ष ज्यादा है रेट के लिहाद से इस बार धान की ये किस्म किसानों की बले बले कर रही है प्रती क्विंटल रेट 3600 को पार कर चुका है जबकि गतवर्ष 3000 उपए प्रती क्विंटल पर यह किस्म बिक्ती दिखाई दी थी इन दिनों का टाई जोर उपर है खेत खाली होने के बाद किसान अब दूसरी फसल की तैयारी कर सकेंगे आपको बता दे कि जिले में बड़े स्तर पर धान की खेती होती है और इसमें 1509 किस्म आगेती होने के कारण जल्दी पकर त्यार हो जाती है अच्छे दाम मिलने से किसान खुश है जिले में 5000 हेक्टियर से अधिकेरिया में धान की ये किस्म बोई गई है धान की फसल को लेकर इस बार मोसम समान्य देखने को मिला है और बारिश भी अधिक नहीं हुई फसल लेकर आए किसानों का कहना है कि इस बार पैदावार गतवर्ष से कम है लेकिन दाम अच्छे मिल रहे हैं उनका कहना है कि गतवर्ष 3,000 से 32,000 रुपे प्रतिक विंचल तक इस किस्म की धान बिकी थी इससे पहले वाले वर्षों में 1800 से 1900 रुपे का भाव रहा था किसानों का कहना है कि धान की 1509 किस्म किसानों के लिए काफी फायदे मंद है ये किस्म कम अब्धी की है और 90 दिन में पकर त्यार हो जाती है फिलाल, रादोर और जगाधरी अनाज मंडी में ही इस किस्म की धान पहुँच रही है हर दिन 10 ते 15,000 बोरी मंडियों में देखने को मिल रही है धान में नमी की मात्रा फिलाल अधिक है बिकने से पहले फसल को सुखाना पड़ रहा है इसकी खरीद भी प्राइविट खरीदारों द्वारा ही की जा रही है उत्र परदेश के काफी किसान 15,000 वेराइटी लेकर जा रहे है आड़तियों का कहना है कि इस बार धान की पकाई के लिए मोसम अच्छा रहा और दाम भी अच्छे मिलने से फिलाल किसान काफी खुश है ब्यूरो रिपोर्ट मार्के टाइम्स टीवी